आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello Students, तो आज के मारा Question क्या है? A student sitting at the back bench in the class has difficulty in reading ठीक है? What could be the defect in his vision? तो इतना ही सोचो, एक student को पीछे से बैठके देखने में दिक्कत हो रही है मतलब उसे Far of Object मतलब उसकी Eyes से काफी दूर हो गया हमारा जो Blackboard है उसकी Eyes से दूर हो गया तो उसे Far of Object को देखने में दिक्कत हो रही है तो ऐसा कॉनसा डिफेक्ट है जिसमें आपको दूर की चीज़ सही से दिखाई नहीं देती वो डिफेक्ट होता है हमारा Myopia का ठीक है? तो हम लोग समझ गए कि भाई उसके Eyes में कॉनसा डिफेक्ट है? Myopia है अब हमें क्या वोला क्वेशन है? Draw Ray Diagrams to illustrate the image formation of the Blackboard when he is seated at back seat and front seat और दो possible causes बताने हैं हमें इस defect के और हमें बताना है कि इस defect को हम लोग एक Ray Diagram से Ray Diagram की मदर से explain करना है कि इसको correct कैसे किया जा सकता है ठीक है? तो हम इसके Diagrams की तरफ बढ़ते हैं कि करके सबसे पहले तो आप देख सकते हो यहां उसका Diagram है सबसे पहले हमें कहां बताना था? Back seat से उसका Diagram बनाना था तो यह हमारा first diagram है उसके Back seat से अब clearly देखो distant object से जो Ray जा रही होते हैं वो nearly parallel हो जाती हैं और उसकी जो eyes हैं उसकी eyes के ciliary muscles are unable to relax ciliary muscles जो होते हैं Myopia के case में वो unable to relax होते हैं ठीक है? unable to relax अगर relax नहीं करेंगे तो क्या होगा? देखो relax करते हैं तो यह thin हो जाती है मारी islands thin हो जाएगी तो उसकी converging power कम हो जाएगी ठीक है? Converging power कम होती तो यह इतनी जल्दी इनको converge नहीं करता आराम से converge करता और यह पीछे जाके मीट कर जाती है और हमें सही जगापी image formation होती हुई दिख जाती पर वो relax नहीं कर पा रहे हैं इसलिए इसने बहुत जादा converging power की मुदद से बहुत जल्दी image formation कर दी और देखो रेटीना पे image नहीं बनी तो उसे नहीं दिखाई दिया तो जब वो back seat पे बैठता है तो उसके लिए यह diagram आपको बनाना है I hope समझ भी आ रहा हो कि यह diagram कैसे हमारा help कर रहा है और एक और reason हो सकता है यह problem create होने का मान लो आम लोगों की eyes का size इतना होता सोचो normally लोगों की eyes का size इतना होता है हो सकता है उस बच्चे की eyeball ही लंबी हो थोड़ी सी जादा यह भी defect है अगर ऐसा हुआ तब भी even though उसकी eye lens सही से काम कर रही है बट still सही जगा पे image formation नहीं हो रही होगी तो अभी हमने यह जो दो देखे यह क्या है यह causes of myopia है यह है causes of myopia और हम अपने question में causes बताने थे state two possible causes for this defect तो हमने वह भी देख लिए अब वापिस आते हैं second part पर second part क्या बोल रहा है front seat पर क्या होता है front seat का मतलब जब उसकी जो उसके पास जो blackboard है वह काफी correct distance पर जहां तक वह देख पाता है तो अब blackboard काफी pass है उसकी eyes के तो क्या होता है उसकी eyes के पास already बहुत जादा converging power है लेकिन अब notice करो इन दोनों cases में आप खुद देखो किस case में आपको feel हो रहा है जादा converging power की need रही होगी पहले वाले case में actually में को स्ध strands स्थ यहां तक पहुंचाना था ठीक है देख रहे हैं कितना कम bend करने की जरुत थी मुझे फिर जादा पावर है और बहुत जादा बेंडिंग हो रही है इस case में इस case में नहीं थी फिर भी हो रही थी इसलिए दिक्कत रही थी तो हम समझ गए कि भाई उसके eyes और इतनी पास की चीज को converge कर रही है और वो सही जगा पर आके meet हो रही है तो ये है जब उसे एक far point पे object दिखाई देता है मतलब जब वो front bench पे बैठ जाता है तो वहाँ से उसे correctly दिखाई दे रहा होगा क्योंकि उसकी जो blackboard है वो उसके far point की range में है और final हमें क्या बताना है इसको correct करने का diagram तो जो last part है वो ये है इसको correct करने के लिए हम क्या करते है आपकी eyes की converging power ज़्यादा है आपकी eyes की converging power बहुत ज़्यादा है converging power को कम करने का simple तरीखा है एक diverging lens का स्तेमाल कर लो ठीक है तो हम लोग ने diverging lens लगा लिया कौनसी lens हमारे पास होती है diverging हमारे पास होती है concave lens तो concave lens की बंदद से हम इसको correct कर सकते हैं हमने concave lens लगाया अब notice करो यहाँ दूर से भी जो light ray आ रही थी parallel वो इसने क्या कर दिया इसने उसको कर दिया diverge अब इसको पीछे meet करवा तो ऐसा लग रहा है यह इसी point से आ रही जिस point तक वो already देख पा रहा था और इतने point के लिए तो उसकी eye सही से काम करी लेती है तो उन्होंने सही जगा पे उसकी image formation कर दी पर यह diverging करवानी की need थी जो हमने इस concave lens से करवा लिया और इस तरीके से हमने myopia का correction देख लिया तो I hope यह question सबको समझ आ गया होगा अब